हाय, शानदार वीडियो में वीडियो की शुरुआत स्पॉट ETF से करते हैं। तो फाइनली बिटकॉइन का स्पॉट ETF SEC की तरफ से अप्रूवल मिल चुका है। 11 ऑर्गेनाइजेशन बिटकॉइन के लिए अप्रूवल यहाँ पर मिला हुआ है। और इसके बाद एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज निकल कर आई जिसमें बिटकॉइन की फ्लैक्चुअलिटी बहुत तेज़ी से बढ़ गई, लिक्विडिटी अचानक से हाई लो हुई है। हालांकि बिटकॉइन उसके बाद नीचे गिर गया, लेकिन इन सब के बीच जो shiba inu से हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वो लक्ष्य इसने हासिल कर लिया है। तो फाइनली 1-0 जो किल हो गई थी वो वापस यहाँ, सॉरी यार 1-0 जो आ गई थी वो वापस किल हो चुकी है और प्राइस अपने एग्जिस्टिंग मुकाम पर पहुँच गया है। ये ब्रेकिंग न्यूज़ थी और फाइनली जिस टाइप से हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं shiba inu से बिग अप्रूवल की तरफ, उस दिशा में यहाँ से चीज़ें आने लग चुकी है। तो बहुत कुछ इस वीडियो में आप लोगों को जानने के लिए होगा, तो कंप्लीट वीडियो वॉच करना और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अब रफ्तार बढ़ने वाली है shiba inu की और यहाँ से एक बड़ा मुकाम हासिल होगा। तो ग्लोबल न्यूज़ जो भी यार रहेगी उसका इफेक्ट shiba inu और बिटकॉइन के प्राइस के ऊपर पड़ने वाला है। अगर आप देखेंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो हर छोटी बड़ी अपडेट आपको 2 वीडियो में पर डे मिलेगी। तो चैनल सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे बिटकॉइन का प्राइस अचानक से कितना हाई पहुँचा था, अचानक से 48,900 यानी कि $49,000 तक पहुँच गया था अचानक कल की तारीख में। और अचानक से प्राइस यहाँ से वापस गिरा और प्राइस नीचे की तरफ आ गया। तो यहाँ से फिर देखिए कितनी लिक्विडिटी अचानक से यहाँ से जैसे अप्रूवल मिला तो यहाँ पहुँचा, प्राइस यहाँ पहुँच गई, मतलब बायर और सेलर कितने एक्टिव हुए हैं। और अब ये आपको रेगुलर बेस पर मिलेगा, क्योंकि यार यहाँ पर ICE की तरफ से जो अप्रूवल यहाँ पर मिला है ना SEC की तरफ से, वो बहुत बड़ी बात है, क्योंकि यहाँ से बिटकॉइन में लिक्विडिटी बहुत ज़्यादा हाई लो होने वाली है और shiba inu के ऊपर पूरा इफेक्ट पड़ेगा। क्योंकि कुछ दिन पहले मैंने वीडियो में बताया था कि यार यहाँ से जो चीज़ें होगी ना बिटकॉइन के ऊपर, उसका इफेक्ट अल्ट कॉइन के ऊपर बहुत तेज़ी से पड़ेगा। तो कई अल्ट कॉइन यहाँ से हाई लिक्विडिटी के साथ फ्लैक्चुएट हुए हैं। तो ऐसा ही आपको रेगुलर बेस पर देखने को मिलेगा क्रिप्टो मार्केट में। तो shiba inu के साथ एक बड़ी यहाँ से अपडेट यही निकल के आई है कि 1.4 trillion Shiba token withdraw buying किए गए हैं इन 48 घंटों के अंदर अंदर। अब आप सोच सकते हैं 1.4 ट्रिलियन शिबा बाइंग अपने आप में बहुत बड़ी अप्रत्याशित चीज़ें हैं। और कुछ दिन पहले मैंने वीडियो बनाया था, व्हेल्स की जो एंट्री हुई थी ना, उसी से अंदाज़ा लग गया था कि अप्रूवल फाइनली मिलने ही वाला है। अप्रूवल के ऊपर मैंने कई वीडियो बनाए थे जिसमें बताया था कि बिटकॉइन का अप्रूवल के लिए 10 तारीख डिसाइड की गई है और जैसे ही अप्रूवल मिला 11 ऑर्गेनाइजेशन को, तो उसके बाद प्राइस तेज़ी से यहाँ से बूस्ट हुई है। और यहाँ से अब हम एक बुल रैली की तरफ shiba inu की तरफ लेके जाएंगे और यहाँ से एक बड़ा प्रॉफिट निकलेगा shiba inu में। और $1 का जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं ना कि यार $1 पहुंचेगा, तो वो सब चीज़ें होगी। देखिए shiba inu के साथ जिस टाइप का पहली पड़ाव था वो था बिटकॉइन का स्पॉट ETF, उसका अप्रूवल यहाँ से मिल गया है। तो यहाँ से प्राइस बिटकॉइन तेज़ी से जाएगा और लगभग $60,000 $70,000 तक प्राइस पहुँचेगी। तो इससे बिटकॉइन की वजह से shiba inu को पूरा पूरा फ़ायदा यहाँ से मिलेगा। दूसरी चीज़ अगर आप देखेंगे वो है हाल्विंग। 104 दिन हाल्विंग के लिए बचे हैं, मात्र 3 से 3.5 महीने। तो ऐसे में हाल्विंग एक बड़ा बूस्ट देगी और इसीलिए कह रहा हूँ शिबा में एक बड़ी रैली, बड़ा पंप यहाँ से देखने को मिलेगा, एक तूफान आएगा। अच्छा, एक खबर, अभी तो आप एक्साइटेड रहो क्योंकि वीडियो एंड नहीं हुआ है। एक और बड़ी एक्साइटेड आप लोगों को बताने वाला हूँ, एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज जो कि shiba inu से रिलेटेड है। अगर देखेंगे तो 27,510% स्पाइक रॉकेट की तरफ बर्न स्पाइक हुआ है, जहां पर 9.3 बिलियन शिबा टोकन यहां पर डिस्ट्रॉय कर दिए गए हैं। एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज है और वो शिबेरियम के द्वारा हुआ है। जैसा कि कुछ दिन पहले मैंने वीडियो में बताया था कि लगभग 10 ट्रिलियन 9.3 ट्रिलियन शिबा टोकन यहाँ से वो होंगे, डिस्ट्रॉय होंगे, बर्न होंगे, लेकिन उसमें से कुछ हिस्सा यहाँ से डिस्ट्रॉय कर दिया गया था। उसमें यह भी बताया था कि ये पूरे महीने के दौरान होंगे, यानी कि जनवरी में। उसमें से 9.3 बिलियन शिबा टोकन को डिस्ट्रॉय किया गया है, जो कि 27,500% की ग्रोथ है बर्निंग में। तो बड़ी चीज़ें निकल कर यहाँ से निकल रही है जो shiba inu के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्ट रहेगी, क्योंकि बर्निंग अगर यहाँ से कम होती है रेगुलर बेस पर, तो सोचिए कि इधर बिटकॉइन बढ़ेगा और इधर यहाँ से बर्निंग कम होगी, और तो उससे ये जो जीरो किल होने का चांस है वो काफ़ी हद तक हो जाएगा। जैसे कि एक जीरो किल हुई, लोग कितनी तेज़ी से यहाँ पर एक्टिव हुए, और उसी टाइप से अगर यहाँ पर वापस जीरो किल होती है जो कि बर्निंग के कारण हो जाएगी, हालांकि उसके पोर्टफोलियो पर अंतर नहीं पड़ेगा आपके, लेकिन मार्केट इसी तेज़ी से बढ़ेगा। अब यहाँ पर आप देखिए किस तेज़ी से रॉकेट की तरह मार्केट गया, और मैंने कहा था भी सही कि भैया इस पॉइंट पर बाइंग करो, बहुत बड़ा प्रॉफिट आपको मिलेगा, 15 से 20% का प्रॉफिट आप ऐसे ही गेन कर लोगे। यहाँ से सोचिए इस पोजीशन से जिसने बाइंग की होगी यहाँ पर सेल करेगा तो कितना बड़ा प्रॉफिट है। हालांकि मैं आपको बोल रहा हूँ स्पॉट ETF आ गया है ना, तो अभी आप भले सेल कर दो फिर बाइंग कर लेना। ये उन लोगों के लिए जो शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टर है, जो लोग शॉर्ट टर्म प्रॉफिट गेन करना चाहते हैं। लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर है तो फिर होल्ड रखना लंबे समय तक, क्योंकि shiba inu अभी बिटकॉइन ETF और हाल्विंग के बाद और तेज़ी से बूस्ट होगा। लेकिन जो इस फ्लैक्चुएशन का फ़ायदा उठाना चाहते हैं, जैसे यहाँ पर आप देखें प्राइस फ्लैक्चुएट काफ़ी हद तक हुई है, लिक्विडिटी काफ़ी हाई है, तो इस फ़ायदा जैसे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर इस मार्केट का फ़ायदा उठाना है तो वो लोग बाइंग सेलिंग इस पॉइंट्स के हिसाब से कर सकते हैं। उसके लिए आपको ग्लोबल न्यूज और जितने भी शिबा की न्यूज़ है उनको कवर करना पड़ेगा और उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मैं डेली आपको नई नई अपडेट बताता हूँ shiba inu की न्यूज़ और लेटेस्ट अपडेट, तो आप अप टू डेट रहोगे लेटेस्ट न्यूज़ और अपकमिंग न्यूज़ टुडे की। यहाँ पर एक चीज़ और निकल कर आई है जिसके बारे में आप लोगों को जानना जरूरी है। इरेजर 1-0 इसने करी है तो एक बड़ा मुकाम यहाँ से बड़ी रैली मिलेगी, क्योंकि जो लोग यहाँ से निराश हो गए थे कि यार shiba inu नीचे जाएगा क्या, ऐसे ही नीचे जाता रहेगा, उन लोगों के लिए अच्छी चीज़ है। देखिए जैसे ही बिटकॉइन का स्पॉट ETF आया तो सोचिए कितनी बाइंग यहाँ पर रही है शिबा में, और 1-0 किल होने में चंद घंटे भी नहीं लगे। तो आप सोच सकते हैं कि जब बिटकॉइन बढ़ेगा स्पॉट ETF और अब ये हाल्विंग के बाद, तो जीरो कितनी तेज़ी से किल होगी और प्राइस कैसे बूस्ट होगी। अब shiba inu के लिए अगला जो टारगेट है वो ये रजिस्टेंस है, ये सपोर्ट लेवल जो इस रजिस्टेंस लेवल है इसको तोड़ना है। इसकी शुरुआत हो चुकी है। अगर एक महीने में देखें तो ये जो सपोर्ट लेवल एक ट्रेंड लाइन यहाँ से बन रही थी वो इसको तोड़ गया था यहाँ पर। अब और वो तो बिटकॉइन की प्राइस क्या है, थोड़ी सी गिर गई थी यहाँ से, ये गिरने की वजह से ये जो नीचे निराश आई है तो ये थोड़ी सी निराशाजनक प्रदर्शन हुआ, अन्यथा ये जो पॉइंट बनाया था ये इसका बैरियर ही था, इसको तोड़ के ऊपर प्राइस जाना थी। और अब बिटकॉइन जैसे ही 50,000 भी पहुंच गए ना डॉलर में, तो ये बैरियर टूट जाएगा। ये बैरियर टूटेगा तो बड़ी रैली, बड़ा मुकाम यहाँ से हासिल होगा। तो और बड़ा प्रॉफिट गेन करना है जनवरी में तो एंड ऑफ the month तक प्रॉफिट गेन कर लेना जनवरी के, अच्छे खासी यहाँ से आपको फ़ायदा मिलेगा। जनवरी, फरवरी, मार्च तीनों महीने shiba inu के लिए काफ़ी अच्छे रहने वाले हैं, क्योंकि बिटकॉइन का स्पॉट ETF सब चीज़ें यहाँ से करेगा और आप लोग बस सवार हो जाओ घोड़े पर, ऑटोमेटिक चीज़ें अपने आप यहाँ से बढ़ती रहेगी। तो ऐसा ही यार वीडियो है। I hope आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आई होगी। I hope इस पर एक्सपेक्ट करते हैं कि सब चीज़ें आपको ऐसे ही प्रॉफिट गेन कराते रहे और आप लोग फ़ायदा उठाते रहे। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते नए वीडियो में। नमस्कार।